नमस्कार, मैं हूं आपके साथ प्रेरणा तलवार और आप देख रहे हैं First Byte.tv. योगी सरकार अवैध निर्माण के प्रति बेहद सख्त है। रेरा का गठन भी इसके लिए किया गया, लेकिन काली कमाई से जुड़े लोग और बिल्डर अपनी करतूतों से बाज आने का नाम नहीं ले रहे। मेरठ विकास प्राधिकरण की मिलीभगत से इसी तमाम जमीनों को पूर्व में स्वीकृत योजनाओं से जोड़ दिया गया, जिनका मानचित्र पास होना तो बहुत दूर की बात है, बल्कि प्रस्तुत ही नहीं किया गया। ऐसा ही एक मामला आया है chanakyapuri का। मुख्यमंत्री पोर्टल पर जब इस मामले की शिकायत हुई तो एमडीए हरकत में आया और आनन-फानन में नोटिस बिल्डर के घर पर चस्पा कर दिया गया, जिसे बिल्डर ने तुरंत ही फाड़ कर फेंक दिया। अब chanakyapuri के निवासी खुलकर बिल्डर के सामने आ गए हैं। सामने आने की वजह यह भी है, जो सब्जबाग बिल्डर ने आवंटन से पूर्व लोगों को दिखाए थे वो सब हवा हवाई साबित हुए।
मेरा कहना यह है कि जिस प्रकार का डेवलपमेंट यहाँ किया जा रहा है, जो लोग यहाँ कर रहे हैं उन्होंने पहले भी बिल्डर के साथ मिलकर एक कॉलोनी सोसाइटी और दूसरी जगह थी, वहाँ भी उन्होंने कंस्ट्रक्शन करने की कोशिश की। आ, भाई वो ज़मीन उनके वो बेचे, कोई दिक्कत नहीं। हमारी हमेशा शिकायत रही है कि आप इसको अप्रूव करा के बेचें और हमारी जो मूलभूत सुविधाएं हैं, सीवर है, पानी है, बिजली है, सड़कें हैं, उनका प्रयोग ना हो, क्योंकि वो जो हमारा नक्शा है वो जितने प्लॉटों के लिए अप्रूव्ड हुआ है वो नक्शा उसी जगह इस्तेमाल हो। उसको दिखा देखिए chanakyapuri के नाम पर वहाँ पर अलग कॉलोनी काटना। अब हुआ कि वो कॉलोनी डेवलप हुई अनअप्रूव्ड, हमने उसकी तरफ दीवार कर दी, लेकिन हमारी जो सीवर लाइन वहाँ से जा रही थी उसको उन्होंने इनको तोड़ के उसमें अपना सारा मलबा और सब पानी उसमें डालना शुरू कर दिया। उससे होता है जैसे भी थोड़ी बहुत बारिश होती है तो हमारा सारा पानी बैक मारता है। हमारी यहाँ भी ये शिकायत है कि अगर ये कॉलोनियाँ डेवलप होती है, यहाँ इन्होंने सौ सौ गज, पचास पचास, साठ साठ गज के प्लॉट काट कर एक ऐसी जेंट्री यहाँ बसा देंगे जो हमारे साथ कभी तालमेल बैठा ही नहीं सकती।
हमने यहाँ पर 20 साल पहले मकान लिया था। उस समय उन्होंने हमें एक ब्रोशर दिया था, उसमें स्विमिंग पूल और जिम और कम्युनिटी सेंटर का हमें वायदा दिया था। यहाँ पर अच्छी सड़कें और वो सब दिया था, सिक्योर्ड बाउंड्री वॉल दे करके कॉलोनी दी थी। अब ये अवैध रूप से इस ज़मीन में को बेच रहे हैं, प्लॉट काट करके अनअप्रूव्ड कॉलोनी में। हमारा विरोध इस बात के लिए है कि जो हमारी मूलभूत सुविधाएं हैं, सीवर, पानी और इलेक्ट्रिसिटी की, वो सुविधाएं हमारी नहीं कटनी चाहिए और इसमें वो अप्रूव करा कराएं एमडीए से और उसके बाद में जो भी एमडीए अप्रूव करता है उस प्लान के हिसाब से बेचें, हमें कोई एतराज़ नहीं, लेकिन हमारी सुविधाएं उसमें डिस्टर्ब नहीं होनी चाहिए।
मेरठ विकास प्राधिकरण की मिलीभगत से चलने वाला ये खेल बेहद ही निराला है। तमाम बिल्डर ऐसे हैं जिन्होंने अपनी कॉलोनी का मानचित्र प्राधिकरण से स्वीकृत कराया और बाद में विकसित होने के बाद एक्सटेंशन के नाम पर बाकी खाली जमीन को भी इसका ही भाग बना डाला।
इसका सीधा असर ये पड़ा कि जो सुविधाएं आवंटियों को मिलनी थी और जिन्हें ध्यान में रखकर ही कॉलोनी में बिजली, पानी, सड़क की व्यवस्था की गई थी, वो अब अपर्याप्त पड़ गई। जबकि बिल्डर ने औने पौने दाम में शेष जमीन बेचकर अपना पल्ला झाड़ लिया और भुगत कॉलोनी वासी रहे हैं। ऐसा ही एक मामला chanakyapuri का भी है। पौष कही जाने वाली इस कॉलोनी को बिल्डर गौरव माहेश्वरी ने बनाया था। बनाने से पूर्व गौरव ने अपने ब्रोशर में खुलकर सब्जबाग दिखाए थे। इनमें स्विमिंग पूल, जिम और कम्युनिटी हॉल शामिल थे, जिसे देखकर ही लोगों ने इसे हाथों हाथ लिया। लेकिन दो दशक के बाद भी ये सुविधा लोगों को नहीं मिली है। इसके विपरीत बिल्डर ने अपनी खाली पड़ी जमीन को इसका ही एक्सटेंशन पार्ट दिखाकर सेंट्रल मार्केट के एक चर्चित व्यापारी के हाथों बेचना शुरू कर दिया। ये व्यापारी अवैध निर्माण को लेकर खासी सुर्खियां बटोर चुका है।
मेरा नाम मीनू केला।
आप क्या कहना चाहते हो इस मैटर?
मैं ये कहना चाहती हूँ कि हमारी अभी तक जो सोसाइटी है वो बहुत अच्छे तरीके से चल रही है। अगर इस पे और बर्डन पड़ेगा फैमिलीज़ का तो उस हिसाब से यहाँ पर स्पेस की कमी है, तो कल को यहाँ पे भीड़ बहुत ज़्यादा हो जाएगी और हम सबके लिए सिक्योरिटी की बहुत कमी हो जाएगी। और इसके अलावा अगर जो भी काम हो वो लीगल तरीके से होना चाहिए, इलीगल नहीं। जो भी यहाँ पे अगर कोई ख़रीदता है उसको पूरे तरह से पता होना चाहिए कि वो क्या ले रहा है और क्या बेच रहा है। तो अगर पूरा एमडीए से अप्रूव होकर लीगल तरीके से कुछ होता है तो किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, पर इलीगल से इलीगल तरीके से कोई कंस्ट्रक्शन नहीं होनी चाहिए। Thank you.
आपका नाम क्या है?
रीमा महेश्वरी।
आपका क्या कहना है इस तरीके से जो यहाँ पे कॉलोनी बन रही है chanakyapuri के नाम पर, उस पर क्या कहना चाहते
ये हमारी पूरी कॉलोनी को ही इफ़ेक्ट करेगी। आ, पानी, सीवर लाइंस वगैरह सारी चीज़ें ही इससे हमारी इफ़ेक्ट हो जाएंगी और जो हमें आज के टाइम पे रिसोर्सेज मिल रहे हैं वो सब हमें कम हो जाएंगे, तो उससे हम सभी लोगों को काफ़ी प्रॉब्लम्स होंगी।
हैं? क्षेत्रीय लोगों ने इस जमीन को बेचने का विरोध किया। दरअसल उन्हें आशंका है कि नए पार्ट को विकसित करने के साथ ही उनकी सारी सुविधाएं भी शेयर कर दी जाएंगी, मसलन सड़क, बिजली, पानी की टंकी, सीवर लाइन आदि। विरोध करने वालों को गुंडागर्दी के बल पर चुप कराने की कोशिश की जा रही है। इसकी शिकायत क्षेत्रीय नागरिकों ने मुख्यमंत्री पोर्टल पर कर दी है। साथ ही साथ प्राधिकरण को भी chanakyapuri रेजिडेंस वेलफेयर सोसाइटी ने अवगत करा दिया। मुख्यमंत्री पोर्टल पर शिकायत करने का असर यह हुआ कि प्राधिकरण को मजबूरन हरकत में आना पड़ा।
अनुज महेश्वरी।
क्या आपकी शिकायत है?
मैं यहाँ का सेक्रेटरी हूँ और सेक्रेटरी होने के नाते मेरे पास आए दिन कोई ना कोई शिकायत आती रहती है। और जब मुझे ये पता चला कि यहाँ अवैध रूप से छोटे छोटे प्लॉट काट करके और अन, अन अवैध रूप से ही बेचे जा रहे हैं, तो हम लोग हरकत में आए, अपनी एग्जीक्यूटिव के साथ बैठे और एक एक्शन मोड में आए और एमडीए में लिखित शिकायत दर्ज कराई वीसी को। और वीसी ने बहुत अच्छा हमारे साथ व्यवहार करा और पाँच मिनट के अंदर ही उन्होंने हमारी सारी समस्याओं को ऐसा लगा कि समाधान कर दिया हो। उन्होंने तुरंत एक कमेटी का गठन करा और उस कमेटी को निर्देशित करा कि ये बारह दिन में रिपोर्ट मेरे को करे। और यकीन मानना कि शायद पंद्रह दिन बाद तो नोटिस भी चस्पा हो गया यहाँ पे। इतनी त्वरित कार्रवाई एमडीए में पहली बार मैंने देखी है, जबकि हमने इतने सारे कागज़ वहाँ पर एमडीए में दे रखे हैं, आज तक कभी भी कोई हमारी सुनवाई नहीं हुई।
जी, लेकिन इस मसले को लेकर आपके हाँ
इस मसले को लेकर वीसी बहुत सजग दिखाई दिए और वाकई में उन्होंने ये लगा कि भाई हमारी ये जेन्युइन शिकायत है, क्योंकि हम लोगों ने इस कॉलोनी को इंफ्रास्ट्रक्चर को देखकर ही यहाँ पर मकान जगह प्लॉट खरीदे थे या लोगों ने बने हुए मकान खरीदे थे और पिछले पंद्रह साल से बहुत अच्छे से हम रह रहे थे। हमारे बच्चों की साइकिल कहीं भी खड़ी हो जाती है तो वो तीन दिन बाद भी वहीं मिलती है। तो सुरक्षा के दृष्टिकोण से और सेफ्टी के दृष्टिकोण से और सभी किसी भी दृष्टिकोण से देखें तो बहुत अच्छे से रह रहे थे। लेकिन एक अवैध कॉलोनी एक अच्छी अप्रूव्ड कॉलोनी के साथ जब मर्ज हो जाएगी तो आप जानते हैं कि फिर छोटे बिल्डर्स का तो ध्येय क्या होता है, अर्निंग मनी। तो वो G plus three, G plus two, G plus ये बनाएंगे, सौ सौ गज में कितने लोग रहेंगे।
लेकिन आपने जो शिकायत की उसके बाद नोटिस भी चस्पा हो गया, लेकिन उसके बाद की कार्यवाही पे क्या हुआ? जो आपकी मेन शिकायत है वो क्या है?
उसके लिए हम लोगों ने प्लान कर रखा है, लगभग एक महीना हो गया है हमारी शिकायत को दिए हुए कि अब हम फिर दोबारा से जाके मिलेंगे और कार्रवाई हम देखेंगे कि क्या हुआ है। लेकिन इन द मीन टाइम आप देख रहे हैं जगह जगह बिल्डिंग मटेरियल उतरा हुआ है, तो इसका मतलब कहीं ना कहीं इनकी कुछ प्लानिंग अनऑथराइज कंस्ट्रक्शन की भी चल रही है। यहाँ पर जेसीबी चल रही थी, उसकी पूरी वीडियो रिकॉर्डिंग मैंने बना रखी है, ठीक है ना। जब जेसीबी वाले से पूछा तो वो दाएं बाएं बगले झाँकने लगा और जब तक कोई आता तो वो भी जेसीबी वाला रोक के चला गया था।
प्राधिकरण के खंडीय अवर अभियंता ने जांच कर अपनी रिपोर्ट में कहा कि कॉलोनाइजर गौरव माहेश्वरी द्वारा पानी की टंकी और ट्यूबवेल के पास अनाधिकृत निर्माण विकास किया जा रहा है, जो कि प्राधिकरण नियमों के विरुद्ध है। इस गौरव माहेश्वरी को कारण बताओ नोटिस जारी कर दिए गए हैं। नोटिस के प्रति गौरव के chanakyapuri स्थित आवास पर चस्पा कर दी गई, जिसे तुरंत ही फाड़ भी दिया गया। इस बारे में जब गौरव माहेश्वरी से बात की गई तो उनका कहना था कि वो वहां निर्माण नहीं कर रहे हैं। उन्होंने प्राधिकरण को जवाब दे दिया है। तो फिलहाल हमें इजाजत दीजिए, फिर से लौटेंगे देश और दुनिया के तमाम छोटी बड़ी अहम खबरों को लेकर। तब तक के लिए इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कोई सुझाव हो तो कमेंट में लिखकर जरूर बताइएगा। नमस्कार।